है लो जी नमश्क्राइब Calling and action देखो जी दो तरह की रसम हम बनाएंगे ठीक है हम बनाएंगे एक टोमेटो रसम विदावट रसम पाउडर और दूसरा हम बनाएंगे तिपिकल दाल रसम विद रसम पाउडर तो हमने का लगे हाथ दोनों चीज दिखा दें देखे क्या है हर प्रांत की अपनी अपनी डिशेज है अपनी अपनी ब्यूटी है अपना अपना स्वाध है लेकिन बहुत कम डिशेज दुनिया में ऐसी होती है जिनके बेनेफिट बहुत जादा होते है और उनकी सिंप्लिसिटी भी उतनी जादा होती है और रसम जो है वो अगर ऐसी को भी लिस्ट बनेगी The simplest dishes that are most beneficial रसम जो है उसमें टॉप पे होगी हम उसे complicate कर देते हैं हम रखते हैं रसम बनानों कहता मुश्किल होगा हम मतलब हम उत्तर भारत वाले तो मैंने का आज ब्रेक कर देते हैं उस भरांती को लेए मैंने 4 टमाटर और अगर अच्छी रसम बनानी है न तो वो टमाटर लो जो कोई नहीं लेता यानि कि छोटे वाले गोली टमाटर थोड़े से कच्छे हल्की सी खटास हो जिनमें वो टमाटरों में आक्चुली टेस्ट आएगा एकदम फर्स्ट लास पर्फेक्ट पके हुए टमाटर लेके रसम में मज़ा नहीं आएगा पिर आप एमिली डालते रहोगे खटास के लिए यह हो रहा जिए टमेटो रसम की त्यारी हो रही है बिना पाउडर वाले की इसमें हमने डाल दिया है टमाटर काटके चार इसके बाद अब हम इसमें डालें करीपत्ता करीपत्ता हाथ से तोड़ेंगे यह लेजे दिल जो है वो गार्डन गार्डन हो गया करीपत्ता तोड़ते ही जो है महौल बन जाता है इसके बाद धनिये की डंडी, पत्ते, जो हैं सब डाल दिए अगर डंडी डाल रहे हैं तो बिल्कुल बारीक चॉप करिएगा ये लिजे, ये गया धनिया, उर्फ धनिये की डंडी गार्लिक क्रश्ट अभी भुना हुआ जीरा, लगभग हाफ टी स्पून गार्श्ट पेपर कॉर्ण, ये बड़ा इंपोर्टेंट है ये काली मिर्च ठोक के, काली मिर्च ही एक्चुली इस रसम को औशदी बनाती है जो रियल मेडिसिनल वैल्यू है, वो काली मिर्च और कड़ी पत्ते की है, काली मिर्च जादा हो जाए चलेगा, कम नहीं होनी चीए ये लोजे, भुना जीरा हो गया क्या खुशिबू है डाइजेशन के लिए, जीरे से अच्छा कुछ नहीं है इन अईरुवेदा ये हाफ टी स्पून डाल दिया मैंने और हाफ टी स्पून निकाल लेता हूँ अब इसमें जाएगा जी नमक और आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें तिल का तेल डाल सकते हैं खास तोर अगर आप सर्दियों में बना रहे हैं, अच्छे से मैश करना एकदम इस चीज सा कोई सब्सिट्यूट नहीं, ये जो है टोमेटो रसम का सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है ये टोमाटर के जूसेश जो है अच्छे से मिक्स हों सारे फ्लेवर्स जो है मचोर हों, इसको दस मिनट फिर ऐसे छोड़ें ये जो है अच्छे टोमेटो रसम की मोनो पोली है हलवा बना देना इसका ये ये लेजे तो ये हो गया जी टोमेटो रसम बगए रसम पाउडर के जो बनने वाली है उसका मीज़ा प्लास अब बनाते हैं रसम पाउडर वाली रसम उसके लिए टमाटर चॉप करें ये पहले मसाला बना लेते हैं तो मसाले का समान जो है देख लिजए यहां रखा हुआ है एक, दो, तीन, चार और पांच तो सबसे पहले जी दाले भूनते हैं ठीक है तो ये गया घी जादा नहीं थोड़ा सा उसके बाद उरत डाल, चना डाल कड़ी बत्ता, अगर आप डालना चाहते हैं तो, ठीक है ये डाल वन ये डाल टू, चना डाल, उरत डाल कुछ लोग तूर डाल भी डालते हैं, आप तूर डाल भी डाल सकते हैं, अगर डालना चाहें तो, चने की जगा पे इसके बाद धनिया जीरा काली मिर्च मेथी लाल मिर्च गी ऑप्शनल है, आप चाहें तो, हर एक को अलग-अलग ड्राइ रोस्ट भी कर सकते हैं सारे इंग्रीडिंट्स, ऐसा कोई ज़रूरी निया कि घी डाल नहीं है आपको पता है, मेरा घी के साथ थोड़ा रिष्टा ज्यादा ही स्वीट है, इसलिए मैं डाल देता हूँ दूसरा अभी जो डाले है ये घी पी जाएंगी, तो आपका ऐसा है लेगए बहुत सा घी है इसके अंदर उसके बाद थोड़ा सा कड़ी पत्ता में डाल देता हूँ बीच में अगे निक कड़ी पत्ते का मॉइस्चर वगरा सब डालें खी चलेंगी, टेंशन मत लीजे देखिए लाल मिर्च की टेंशन मत लीजे, क्या है ना मैं हमेशा कहता हूँ के लाल मिर्च अगर आप नहीं डाल रहे हैं इसके अंदर तो लाल मिर्च पाउडर वाद में डाल सकते हैं हलका सा घी में भून के तो लाल मिर्च की टेंशन मत लीजे लेकिन अगर लाल मिर्च डाल रहे हैं तो उसको हलका साथ घी में क्रिस्पी कर लीजेगा अगर आप घी इस्तमाल करने तो ड्राइ रोस्ट कर लीजेगा बट मॉइस्चर निकाल लीजेगा उसका अब ये जाएगा मिक्सी में पिसने के लिए ठीक है बारिक पाउडर करके वापस आजाएगा और फिर हम शुरू करेंगे दूसरी रसम विद रसम पाउडर देखे कितना क्रिस्पी एकदम फुल क्रिपसी आपको बता रहा हूँ ना मैंने इधर की बात करी ना उधर की बात करी मैंने आपसे एक बार भी नहीं कहा कि आप अगर नहीं देखेंगे सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर मैं अराद हो जाओंगा और आप कहेंगे रनवीर आपने बताया नहीं मैंने ये भी नहीं बोला भी तक इतना तो दो प्यूंट हुआ है नाइस तो यह हो गया जी रस्टम पावडर देखिए लग रहा है कि इतना गी है मैं क्या दालों का फैदा ही है सारा गी सोक लेती है इसको फ्रिज में रखेंगे तो छे में ने कुछ ने होगा बंद रखेंगा एर टाइप लेकिन सबसे पहले हम कौन सा रस्म बना रहे है जिसमें की हमने बिल्कुल भी भगवान भला करे क्या बोलते है उसको आउडर नहीं डाला है तो यह गए टामाटर और किते से चार टामाटर से ना चार टामाटर के अंदर दो कप पानी अब इसको धीरे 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 पकने देंगे सब कुछ इसकी अंदर है कुछ नहीं करना तो यह जो है हमारे रसम नंबर वन का बेस है रसम नंबर वन यानि की टोमेटो रसम नो रसम पाउडर जो कभी भी कोई भी घर पे अराम से बना सकता है अब बनाते है रसम नंबर टू रसम No.2 यानि कि परिपु रसम या दाल रसम जो हम अकसर रेस्टरॉंट में रसम के नाम पर खाते हैं और सबसे कॉमनली अवेलेबल रसम भई है इस रसम को बनाने के लिए आप तिल का तेल यूज़ कर सकते हैं या रेगिलर ओयल यूज़ कर सकते हैं उसके बाद सुखी लाल में स्टैंडबाई रखिए कडी पत्ता स्टैंडबाई रखिए लॉट्स अफ कडी बता रसम मतलब लॉट्स अफ कडी बता कहने को डिश है लेकिन है दवाई मतलब सर्दी हो, नजला हो, जुखाम हो, सरदर्द हो, खासी हो शरीर में कमजोरी हो, प्रोटीन की कमी हो, बॉड़ी बैलंसिंग की जुरत हो, पेट खराब हो, बुखार हो शरीर को साध देती है रसम, बहुत काम की चीज है यह गई राई कडी पस्ता लाल मिर्च गार्लिक, वेरी इंपोर्टेंट है तमाटर तमाटर के बाद डाल दी हल्दी अगेन, अंटिसेप्टिक, शरीर के लिए अच्छी, अंटिवाइटिक, स्किन के लिए अच्छी क्या था वो? डिश नहीं, और शधी अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ ओर है, यहाँ पर इमली मैंने लिए और उसको सोक करके उसका पल्प निकाल लिया अब इसमें डाल दिया जी रसम पावडर वो जो हमने बनाया था अभी हलका सा भूना उसो के पहले भूना हुआ है न इसके बाद ये डाल का डाल दिया पानी डाल जो है, उसका पानी इस्तमाल करना है, डाल इस्तमाल नहीं करना है तूर डाला, जिस डाल से सांबार बनता है हाम तौर पर दक्षिन भारत में क्या होता है जब घरों में सांबार बनता है तो सांबार का जो पानी होता है दाल का पानी वो निकाल लिया आता है रसम बनाने के लिए यह अपने बिना रसम पाडर वाली रसम में भी दाल का पानी डाल दिया देखे, टमाटर को पहले अच्छे से पका लिए औरना दाल के पानी का स्वाद नहीं आएगा इसलिए यहां पर भी मैंने टमाटर को भून लिया और यहां पर भी टमाटर को पका लिया अच्छे से ठीक है? अब बारी है इमली की खट्टा जो है खास्तोर खाने से पहले बहुत काम आता है हमारे शरीर के जो digestive juices है वो खट्टे से एकड़ एक्टिवेट हो जाते है खट्टा खाके हमारा शरीर जो है वो तयार हो जाता है खाने के लिए इसलिए रस्म में खटा सोनी बहुत ज़रूरी है नमक मक एक बार चेक करें और इमली को पकने दें इमली को पकने देना बहुत ज़रूरी है फर्स्ट ग्लास नमक मेरे को ये बगएर मसालय लगा अच्छा लगता है आहा फैंटास्टिक हो गया मामला सेट भूक लगा ही मेरे को भी एक चीज़ और डाल दूमें थोड़ा सा गुड़ जैगरी खटास को बैलेंस करने के लिए ये देखें ये है रस्ट नमबर वन एकदम पतला वाटरी टिपिकल टोमेटो रस्ट नो मसाला और ये है रस्ट नमबर टू मसाले वाला वो रेस्टरांट स्टाइल रस्ट इसकी हमें आदत है तो अभी ये जो रसम है विद मसाले वाली इसमें तड़का लगाने की जूरत नहीं क्योंकि हमने शुरू में तड़का लगाया लेकिन ये विदाउट मसाले वाली रसम में भी तड़का लगाने की जूरत है और इसका तड़का हमेशे घी में लगता है और बहुत बेसिक मिर्च, राई, मेथी, कड़ी पत्ता और बाद में लॉट्स अफ धनिया, चैटर क्लोस तो इमली डालने के बाद कम से कम 7-8 मिनट उसको पकने देना यह पार्ट बड़ा इंपोर्टन है, ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है अलसो टैमरेंट डालने से पहले टमाटरा माटर पक जाना चीए दाल वाल का काम हो जाना चीए, टैमरेंट लास्ट में जाने चीए तो कि एक बार खटास पड़ गई तो फिर चीजने पकेंगे नहीं तो बगएर मसाले वाली टमेटो रसम के लिए घी इसका लड़का जो है घी में लगता है, इसकी ब्यूटी वही है यह गई राई और मेथी आप गारलिक भी डाल सकते हैं यहाँ पर दोबारा अगर सरदियों का टाइम है तो गारलिक अच्छा है कड़ी पत्ता, basically moral of the story यह है कि कड़ी पत्ता ठोक के और सूखी लाल मिर्च, कोई भी लाल मिर्च डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि रनवीर ने अगर बटन चिली डाली है तो आपके पास नहीं है तो फिर आप नहीं बनाएंगा यह बाहना नहीं चलेगा, ठीक है बास, एक लास्ट बोईल और डन, ऐसे डन नहीं होगा, आपको भी पता है कि धनिया जाएगा, मेरा प्रिया मित्रुच जाए गई जाएगा ऐसे हम डन नहीं होने जाएगा, बट पहुँच गया है, मतलब जहां तक पहुँचना था आखरी पड़ा हो रहेगा धनिये का, यह वाला टोमेटो रसम जो बगएर मसाले का है, इसकी ब्यूटी है यह, धेर सारा कड़ी बत्ता, धेर सारी काली मिर्च और धेर सारा गार्लिक आप ठीक है जी और अब रसम नंबर दो, भड़िया सा चावल हो, गर्म-गर्म रसम हो, रसम राइस से लाइफ ऐसे बन जाए और क्या छी है, साप डिल्ले फान्टास्टिक दुनिया में बहुत कम सुख जो है वह रसम राइस से ज्यादा सुख देने वाले हैं, तो अब यह बहाना भी चलाएगा कि रनवीर मसाला वसाला कौन बनाएगा बगएर मसाले के रिस्पी आपको बता दिया और हाथ से खाईगा, चम्मा चम्मा से मत खाईगा और हाथ से काने से पहले ना वो सब्सक्राइब कर दियेगा दिए गंदे हाथ से सब्सक्राइब का बटन जो है वो गंदा हो जाएगा ना थैंक्यू, थैंक्यू फूर लेटिंग मी बी मी